तो हेलो गाइस, कैसे आप सभी लोग, स्वागत है एक और न्यू गेम प्ले में। और आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं Last day Rules Survival. तो गाइस अभी मेरी चल रही है सोलो जर्नी, और आप सभी को याद ही होगा कि पिछले एपिसोड में आप सभी ने देखा था कि इस बेस पे दो बंदे रेड कर रहे थे और उसके बाद में उनसे फाइट हुई थी। वैसे उनसे मुझे ऊजी नहीं मिली। तो अभी मैं फिर से मतलब अपने बेस में ऑनलाइन बैठा था और तभी मुझे यहाँ पे पास में फुट स्टेप आए। तो मैं इस बेस में आके देखा, क्योंकि मुझे पता था कि बंदा जो भी आएगा ना वो इसी बेस में आएगा कि थोड़ी लूट मिल जाए। तो यहाँ पे मैं आके देखा तो यहाँ पे मुझे एक बंदा दिखाई दिया और ये बंदा कुछ ज़्यादा ही टाइम पास करवा रहा था मुझसे। चलो तो यार इसके ऊपर फायर करने का ज़्यादा कुछ फ़ायदा नहीं होगा। एक तो यार मतलब मेरा जो मोबाइल है ना अब सपोर्ट नहीं करता गेम को, तो देख लो बिल्कुल भी एम नहीं जाता है बंदे पे। मतलब एक तो एम असिस्ट चलता है और एक नहीं चलता, तो मेरा सपोर्ट नहीं करता मोबाइल, तो इसलिए एम असिस्ट बिल्कुल भी नहीं चलता है। बस इसीलिए बंदों को किल करने में अब दिक्कत आने लग गई यार, चाहे से कितना भी नूब बंदा हो एम जाता ही नहीं है। और उसी का फ़ायदा कुछ लोग उठा रहे हैं, कुछ लोग ऐसा बोल रहे हैं कि भाई तू मेरे बेस पे रेड करके दिखा, तू ऐसा करके दिखा, तू वैसा करके दिखा। तो भाई एक बार हाई डिवाइस का मोबाइल आ जाने दो, उसके बाद में तुम्हारी जो मन की है ना वो पूरी कर देंगे, ठीक है। क्योंकि अभी तो यार पीवीपी गाइस मैं कर ही नहीं सकता, मेन दिक्कत तो ये है। अब अभी तो मतलब बात ऐसी हो गई कि एम है ना मुझे बंदे पे खुद ले जाना पड़ता है और फिर भी मतलब एम असिस्ट नहीं चलता है गाइस। तो दोस्तों देखो मेरे पास में काफ़ी सारे कंपोनेंट्स पड़े हुए थे और मुझे स्पेयर की ज़्यादा ज़रूरत थी, ठीक है। तो इसलिए मैंने क्या किया कि जो बेकार का आइटम मेरे पास में पड़ा था ना उसको मैंने डिस कर दिया है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि भाई ऐसी कौन सी जगह आपको मिल गई कि जहाँ पे कोई भी बंदा नहीं आया और आपने सब कुछ डिस कर लिया। तो यार एयरपोर्ट के पास में जो पीछे मतलब एक गैराज है वहाँ पे जाके मैंने छोटा सा बेस बनाया और जो कुछ मुझे डिस करना था वो सब कुछ मैंने डिस कर दिया। जो भी मतलब कचरा पड़ा था यार गाइस, मतलब कचरा ही था यही मानो आप, वो सारा कचरा मैंने साफ कर दिया अपने बेस में से। और अब क्या है पूरा मतलब लार्ज स्टोरेज क्लियर हो चुका है। अब काम काम की लूट रह गई है मेरे पास में। तो यहाँ पे मैंने बेस बनाया है, ये अभी से लेके लास्ट तक काम आएगा। बाकी मैं आप सभी को जो ये बंदों की मतलब शॉप लगी हुई है ये दिखा रहा हूँ, देख लो यार बंदे क्या क्या सेल कर रहे हैं यार। ट्रेड टिकट में सब कुछ सेल किया जा रहा है, कोई बजूका सेल कर रहा है, कोई क्या सेल कर रहा है। ये भाई साहब सौ ट्रेड टिकट में स्टिल सेल कर रहे हैं और वो भी क्या पता कितनी थी यार, कमी थी शायद। तो चलो मैं सेल फ्री कर करके इसी तरह से मेन बेस में अपनी ये लूट ट्रांसफ़र कर लेता हूँ। सिर्फ प्लेट छूट गई है वहाँ पे, प्लेट भी मैं अभी दोबारा सेल फ्री करके ले आऊँगा। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि मैंने अपना मेन बेस बना लिया था, तो इसी बेस में अब मैं रहना स्टार्ट कर दिया हूँ। और यहाँ पे मैंने मतलब अपनी लूट वूट ये ट्रांसफ़र कर ही ली थी, ठीक है। साथ ही साथ लार्ज स्टोरेज में सारी लूट मैंने सेट कर दी है, थोड़ी बहुत अभी पूरी तरह से सेट नहीं की है, लेकिन हाँ ये कि अब काम काम की लूट रह गई है। बाकी और जितना भी कचरा पड़ा था ना वो सारा मैं छाट के ले गया और पूरा का पूरा मैंने डिस कर दिया है। तो उससे मुझे थोड़े बहुत स्पेयर और मिल गए, स्पेयर अपने पास में अच्छे खासे हो चुके हैं अभी।
अब दोस्तों देखो इसका जो मतलब मेन कैबिनेट रूम है ना इस बेस का, उसको मैंने फुल अपग्रेड कर दिया है स्टील से। बाकी और जितनी भी जगह है वहाँ पे मैंने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया है क्योंकि सभी लार्ज स्ट्रेच पे लॉक लगे हुए हैं, ठीक है। तो इसलिए अगर कोई बंदा रेड भी करेगा तो उसे कुछ भी नहीं मिलेगा जब तक वो कैबिनेट नहीं तोड़ेगा अपने बेस की, क्योंकि अभी क्या है कि मतलब 71 आवर्स से पहले का टाइम है, ठीक है। 71 आवर्स के बाद में अगर कोई रेड करता है बेस पे तो फिर उसके बाद अगर वो लार्ज स्टोरेज भी तोड़ता है तो उसको पूरी लूट मिलती है। आप लोग कई बार मतलब कमेंट में ये पूछते हो ना, तो इसलिए मैं ये बता रहा हूँ, ठीक है। मतलब दोनों बातों में यही फ़र्क होता है। अगर आप रैंक सर्वर खेल रहे हो तो इकहत्तर घंटे से पहले अगर रेड कर रहे हो तो आपको लार्ज स्टोरेज तोड़ने पे कुछ भी नहीं मिलेगा। उसके लिए आपको बेस की कैबिनेट तोड़नी पड़ेगी, तभी आपको पूरी लूट मिलेगी। पूरी नहीं मतलब ये मान लो कि 20% के लगभग लूट आपको मिलती है, ठीक है। एक लार्ज स्टोरेज में जैसे दो दो हज़ार सल्फर रखी हुई है, पूरा बॉक्स फुल है, तो उसमें से कुछ तो मतलब गायब हो जाती है, ये मान लो गेम खा जाता है, और फिर उसके बाद 20% के लगभग सल्फर आपको मिलती है। क्योंकि जो दो दो हज़ार की स्टेक रहते हैं ना वो 1400 पे रह जाते हैं, तो उससे आप लोग समझ लो कि कितनी लूट आपको मिलती है। थोड़ी बहुत लूट गायब भी होती है, क्योंकि हमने ये बात ट्राई करके देखी थी, जैसे कि हम अपने बेस की कैबिनेट तोड़ देते हैं तो फिर बेस अंडर प्रोटेक्शन में चला जाता है, और उसके बाद अगर कोई बॉम्ब लगाता है बेस पे तो बेस रेड नहीं होता। तो हमने यही मतलब ट्राई किया था। उसके बाद में क्या हुआ कि हमारे एक क्यूबी जेड, मतलब जितनी भी लूट गिरी ना कैबिनेट पे बॉम्ब लगाने के बाद में, तो हमारे एक क्यूबी जेड गायब हो गई बॉक्स में से। एस के की बात है, एस के ने एक बार एक सर्वर में ट्राई किया था, तो उसके बाद उसने बोल दिया कि ये तरीका भी बेकार है यार, एक क्यूबी जेड ही गायब हो गई पूरी हेल्थ की, तो गेम भी खा जाता है थोड़ी सी लूट। तो गाइस ये इतना बड़ा बेस मैंने बना लिया है और इसको पूरा अपग्रेड मैंने कर दिया है स्टोन से। बाकी अंदर से ये अभी तक अपग्रेड है आयरन से, और मेन कैबिनेट रूम स्टील से अपग्रेड है ही। एक बात मैं और बता देता हूँ, अभी तक इस बेस का काम पूरी तरह से कंप्लीट नहीं हुआ है। जहाँ जहाँ पे आपको ये जगह दिखाई दे रही है ना, वहाँ पे अभी तक डोर लगाने बाकी है, लेकिन मैं धीरे धीरे डोर लगाऊंगा और सर्वर के लास्ट तक पूरा इस बेस को कंप्लीट कर दूंगा। क्योंकि यार मतलब फार्मिंग भी तो मुझे करनी है, तो इसलिए मैं अब फार्मिंग पे भी ध्यान दूंगा, साथ ही साथ रूम करने पे भी ध्यान दूंगा। दोनों काम होंगे, क्योंकि अब अपना बेस तो एक तरह से ये मान लो बन चुका है, तो ज़्यादा काम नहीं है अब अपने बेस में। ओके तो गाइस अभी मेरे पास में ठीक ठाक स्पेयर हो चुके थे 2100 के लगभग, तो इसलिए मैंने सोचा कि यार अब है ना रेसिपी निकाल लेते हैं जो आइटम अपने पास में है उनकी। तो मैं एक काम करता हूँ, पहले तो फालतू का कचरा मैं निकाल दिया हूँ बैग से, और अब मैं निकाल लेता हूँ सिंपल ऑयल बॉम्ब की रेसिपी, ठीक है। फिर एक दो बेस यार गाइस रेड भी करेंगे अभी भी, तो इसलिए मैं सिंपल ऑयल बॉम्ब की रेसिपी निकाल रहा हूँ। फिर साथ ही साथ ये अपनी जो मेड वर्क बेंच है इसको मैं एड वर्क बेंच बना देता हूँ। उसके बाद मैं देखता हूँ कितने स्पेयर बचे अब अपने पास में। तो गाइस यार अभी हेडमेट की रेसिपी तो नहीं निकलेगी, मुझे लग रहा था कि ये निकल जाएगी, लेकिन कम पड़ेंगे स्पेयर। तो अब मुझे यार देखो गाइस और ज़्यादा स्पेयर करने पड़ेंगे, साथ ही साथ सी फोर का भी इंतजाम करना पड़ेगा और स्टील आर्मर का भी इंतजाम करना पड़ेगा। उसके बाद में एक तरह से ये मान लो कि, हम्म, सारी तैयारी हो जाएगी, बस फार्मिंग ही करना बाकी रहेगा। तो चलो यहाँ पे सिंपल ऑयल बम की तो रेसिपी निकल चुकी है गाइस।
अब मैं बाकी ये जो कुछ है ये रख देता हूँ अंदर ले जाके। अब दोस्तों जो स्पेयर मेरे पास में अभी बच गए थे उनकी मैं रेसिपी निकाल रहा हूँ मचेट की। वो इसलिए कि यार ड्रम तोड़ने में मचेट ज़्यादा सही रहता है वुड क्लब से, आप लोग समझ सकते हो यार, ताकि जल्दी से मेरे पास में स्पेयर हो जाए, इसलिए मैं मचेट बनाऊँगा अब। तो बाकी ये स्पेयर बच गए थे, इन्हें मैंने रख दी है कैबिनेट में और यहाँ पे सिंपल ऑयल बम की रेसिपी मैंने यूज़ कर ली है। तो अब एक बार मैं बाहर जाता हूँ गाइस, और बाहर मैंने मचेट की रेसिपी निकाली थी तो वो रेसिपी भी मैं यूज़ कर लेता हूँ जाके। अपने फर्नेस अभी तो ठीक ठाक चल रहे हैं यार, ज़्यादा मैं फार्मिंग पे ध्यान दे रहा नहीं हूँ, तो इसीलिए एड वर्क बन चुकी है और यहाँ पे मचेट की भी रेसिपी मुझे मिल चुकी है। ओके, तो अभी इसको यूज़ कर लिए मैंने। अब गाइस यार देखो मुझे एक तो सल्फ़र भी करनी है अगर मुझे ठीक ठाक बॉम्ब बनाने हैं तो। तो गाइस यार देखो मैंने एक बात देखी, मैं हमेशा यहाँ ही पे बैठा रहता हूँ और ऑनलाइन ही रहता हूँ ज़्यादातर इस सर्वर में, ठीक है। तो मैं एक बात देख रहा हूँ, मैं जब भी बॉम्ब शेल्टर में जा रहा था ना तो मुझे हमेशा रूम लूटेड मिल रहा था। तो मैंने बैटल चैट में पूछा भी कि यार आखिर ऐसा कौन सा बंदा है जो चुपचाप में रूम करके चला जाता है, मतलब मैं रूम में लूट देख के जाता हूँ, उसके बाद में मैं कार्ड लेने जाता हूँ अपने बेस में, ज़्यादा दूर बेस नहीं है मेरा, और मैं दोबारा कार्ड लेके आता हूँ, तब तक रूम में लूट गायब। तो ऐसा कोई बंदा था जो मतलब लगातार यार मतलब रूम लूट रहा था। तो उसके बाद में मुझे एक बार यहाँ पे गाड़ी का साउंड आया तो मैं तुरंत यहाँ पे निकल के आया बिना कुछ गन लिए, ठीक है। और उसके बाद मैंने देखा कि भाई साहब यहाँ पे कार लेके आए थे और रूम कर रहे थे, तो मैं समझ गया कि शायद यही बंदा है जो बॉम्ब शेल्टर को लगातार लूट रहा है, इसीलिए मुझे लूट नहीं मिल रही बॉम्ब शेल्टर में। तो मैंने सोचा कि आज इसकी कार को तो फुड़वा ही देता हूँ गाइस में, ताकि ये यहाँ पे आना तो बंद कर दे। तो इसके साथ मैं एक तरह से ये मान लो ये एक खेल खेल रहा हूँ ताकि ये परेशान हो जाए और दोबारा शायद ये यहाँ पे आएगा, क्योंकि इस बार मैं इसके लिए पूरी तैयारी रखूँगा। वैसे इसकी कार ही फूट जाएगी तो इसका कार का नुकसान हो जाएगा, तो ये शायद दोबारा यहाँ पे नहीं आएगा, ये समझ जाएगा कि यहाँ पे कुछ बेकार बंदे रहते हैं। तो वैसे तो ये मुझे किल करना चाहता था, ये अपनी कार पे काफ़ी फायर किया और मतलब काफ़ी दिमाग लगा लगा के फायर किया, लेकिन अंत में इसकी कार के आग लग गई। और मैं यही चाहता था, मैं यही चाह रहा था कि मतलब ये खुद अपनी कार के आग लगा दे और मुझे नॉक करे। जब इसकी कार ब्लास्ट होगी तो मैं भी नॉक हो जाऊंगा, लेकिन मेरे पास में लूट के नाम पे कुछ भी नहीं है। अब अभी मैं अगर एक जगह बैठा रहता ना कार में तो ये मुझे हंड्रेड परसेंट किल कर देता और इसकी कार भी ब्लास्ट नहीं होती। लेकिन यहाँ पे मैंने दिमाग लगाया, मैं बार बार मैं अपनी सीट चेंज कर रहा था, मतलब कभी मैं ड्राइविंग सीट पे आ रहा था और कभी मैं दूसरी सीट पे जा रहा था, इसी वजह से ये मुझे मतलब किल नहीं कर पाया, मेरी हेल्थ आधी ही हुई। तो कोई बंदा अगर चुपचाप चुपचाप सारी लूट आपकी ले जाता रहे ना तो उनके साथ ऐसा ही करना चाहिए गाइस, ठीक है। कार वार फुड़वा दो उनके हाथों से उनकी और दिमाग का खेल खेलो, क्योंकि जहाँ पे पीवीपी नहीं चलती या फिर जोर नहीं चलता वहाँ पे दिमाग चलता है। तो इसी तरह से दिमाग से भी काम हो सकता है बंदों का। तो अभी फ़िलहाल मैं आ चुका हूँ रिसर्च सेंटर पे। सबसे पहले मैं सोच रहा था कि यार रिसर्च सेंटर पे रूम करके और एक ब्लू कार्ड तो ले ही चलते हैं और साथ ही साथ ग्रीन रूम से ही स्टार्टिंग करते हैं रूम करने की। क्या है फिर इससे अच्छा लगता है ना गाइस। वैसे ग्रीन रूम में कुछ अच्छी लूट मिलती नहीं है, लेकिन फिर भी यहाँ पे ब्लू कार्ड तो मिल ही जाएगा।
तो ये आ गया रंग उड़ा हुआ एमो चेस्ट। तो पहले तो यहाँ पे जितने भी बॉक्स है ना वो सारे के सारे तोड़ लेता हूँ मैं, उसके बाद में ब्लू कार्ड उठा लूँगा मैं। मुझे याद है ब्लू कार्ड भी लेना है। चलो तो सारी लूट मैंने ले ली है और यहाँ पे अब मैंने ब्लू कार्ड भी ले लिया है। अब मैं बताऊँ, अब जाके मुझे यहाँ पे ग्रीन रूम में पहली बार लूट मिली है गाइस, ठीक है। काफ़ी टाइम हो गया सर्वर को खेलते हुए, अब जाके पहली बार लूट मिली है, नहीं तो इससे पहले मुझे रूम में कभी लूट दिखाई नहीं दी है। इसीलिए मैं पहले ही दिमाग से चला गाइस, मैं इतने दिनों है ना मतलब आयरन और बाकी चीज़ों की फार्मिंग करता रहा और अपना बेस मैंने अपग्रेड कर लिया स्टोन की फार्मिंग की मैंने। अब अपने बेस का काम कंप्लीट हो गया, तो बस अब मुझे सल्फर करनी है और रूम ही करना है। तो इस तरह से मैंने मतलब सारा दिमाग से प्लान किया था, क्योंकि यार मुझे पता था कि शुरुआत में बंदे रूम में लूट नहीं मिलने देंगे। गाइस यार ग्रीन रूम मैंने कर लिया, उसके बाद में मैं देख लिया था यहाँ पे ब्लू रूम में बॉम्ब शेल्टर में लूट आ चुकी थी, तो इसलिए मैं जल्दी से यहाँ पे आया। लेकिन यहाँ पे अंदर आने के बाद में मुझे फुट स्टेप आए, तो मैं समझ गया कि एक ही बंदा यार गाइस, मैंने रिपोर्ट चेक नहीं की थी, बस यही गलती थी मेरी। अगर रिपोर्ट ही चेक कर लेता तो पता चल जाता। मैंने सोचा कि यार एक ही बंदे से फाइट होगी, लेकिन यहाँ पे एक बंदे से फाइट करते हुए पीछे से दूसरे ने मुझे किल कर दिया यार गाइस। तो सबसे बड़ी बात यहाँ पे यही रही कि मैंने रिपोर्ट चेक नहीं की। अगर पहले पता चल जाता दो बंदे हैं तो मैं रूम करने जाता ही नहीं। वैसे अपनी कुछ खास लूट नहीं छूटी है, वहाँ पे शॉटगन छूटी है, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो गाइस मैंने सिंपल ऑयल बॉम्ब की रेसिपी निकाली थी, तो उस रेसिपी से अब मैंने बॉम्ब बना लिया है। इतना तो अपने पास में जीपी बन गया था कि मैं थोड़े बहुत बॉम्ब बना पाऊँ। तो अब आप लोग समझ गए होंगे कि मैं क्या करने वाला हूँ। सीधी सी बात है यार गाइस, रेड करेंगे क्योंकि अभी रेड का टाइम शुरू हो चुका है। एक बार आपको ट्रेड जोन की जो शॉप है उसका हाल मैं बता देता हूँ आप सभी को। मतलब कार्ड अभी तक भी बिके हुए हैं, मतलब लोग बाग लगातार कार्ड भी ले रहे हैं यार गाइस। इनके पास में कितनी भी लूट आ जाए फिर भी ये है ना मतलब कार्ड रहने नहीं देंगे पर्पल वाला। चलो खैर कोई बात नहीं यार गाइस, आगे कैसे भी करके जुगाड़ करेंगे पर्पल रूम का भी और पर्पल कार्ड का भी। चलो तो अभी तो जल्दी से यार गाइस मैं सोच रहा हूँ कि यार रेड करके आना चाहिए। अब मैंने बेस देखे दो और उन पे मैं सोच रहा हूँ कि रेड कर देता हूँ, अगर अच्छी लूट मिल गई तो बढ़िया बात है यार गाइस। तो पहले तो मैं एक बेस पे जा रहा हूँ जो कि स्टोन सब ग्रेड है, ज़्यादा बड़ा नहीं है, ठीक है, और उस पर बॉम्ब कम ही लगाने पड़ेंगे हमें, ठीक है। तो पहले तो उस पर चलते हैं, उस पर रेड करते हैं, मतलब अब देखते हैं उसमें क्या लूट मिलती है। और मैं यहाँ पे है ना सिंपल ऑयल बॉम्ब कम ही लेकर आया हूँ, ठीक है, क्योंकि यार बीच में अगर किसी बंदे से मुलाकात हो गई ना तो फिर उसके बाद दिक्कत हो जाएगी। और साथ ही साथ क्या है कि मैं तो सोलो हूँ और सामने एक साथ दो तीन ऐसे बंदे मिल रहे हैं हमेशा, तो इसलिए मैं क्या है थोड़ा सोच समझ के चल रहा हूँ। फालतू में बॉम्ब चले जाएंगे तो नुकसान अपना ही हो जाएगा। इधर की साइड में एक बड़ा बेस भी बना हुआ है गाइस, और ये बेस है ना मतलब अभी नया ही बना है एक दो दिन में, और ये बंदा मेरे सामने बेस बना रहा था, तो इसका बेस अंदर से स्टील से है क्योंकि इसने डोर पे लॉक नहीं लगाए थे, तो मैं अंदर जाके देख चुका हूँ, इसका बेस अंदर से स्टील से अपग्रेड कर लिया था इसने।
चलो तो यार गाइस ये वाला वो बेस है जो पूरा स्टोन से अपग्रेड है और इस पर मुझे रेड करनी है। ओके तो ये वाला डोर है यार, इस पर वैसे भी कुछ ज़्यादा दिक्कत तो आती नहीं। अगर हैमर होता तो हैमर से भी मैं रेड कर सकता था, लेकिन वो मुझे थोड़ा बेकार लगता है आइडिया, तो इसलिए मैंने सोचा कि यार बॉम्ब से कर देते हैं। वाह भाई यार, इसने तो लार्ज स्टोरेज पे लॉक भी नहीं लगा रखा। तो गाइस अब मुझे पूरी लूट मिल जाएगी इस बेस की, तो मैं काम काम की सारी लूट ले लेता हूँ, बाकी फालतू की रहने देता हूँ यहीं पे, नहीं तो क्या है फिर अपना बैग जो है वो फुल हो जाएगा। मुझे तो लग रहा है कि एक लार्ज स्टोरेज में ही अच्छी लूट मिली है काफ़ी। तो यार अपना बैग तो नहीं यार, चलो यहाँ पे सी फोर भी मिल चुका है गाइस, अपना तो काम बन गया। सी फोर चाहिए था वो मिल गया मुझे। इस बॉक्स में देख लेता हूँ, ऊजी मिल गई है हमें, फार्मस भी मिल गई है। चलो तो गाइस और इसमें देख लेता हूँ एक बार क्लोसेट में, यहाँ पे स्टील का बूट मिल चुका है मुझे। अब कैबिनेट बाकी रही गाइस, तो कैबिनेट में बाद में तोड़ लूँगा, पहले एक बार ये लूट सेव कर लेते हैं, क्योंकि मेरे पास में सी फोर आ चुका है ना, तो सी फोर को एक बार मैं सेफ रख देता हूँ, उसके बाद में दोबारा आके कैबिनेट तोड़ दूंगा। गाइस अभी मैं अपना जो बैग है वो पूरी तरह से खाली करके आ चुका हूँ दोबारा इसी बेस पे, और यहाँ पे से मैंने जो और लूट थी यहाँ पे वो भी ले ली है, देख लो आप मेरे बैग में आ चुकी है। अब कैबिनेट पे भी बॉम्ब लगा देता हूँ। चलो इसमें से भी थोड़ी बहुत तो स्टील विस्टिल मिल ही जाएगी गाइस हमें। तो मैंने सब कुछ ले लिया है यहाँ से है ना बॉक्स में से, वो इसलिए कि गाइस यार अगर इनको डिस करेंगे ना तो उससे भी स्टील मिलती है, आप सभी को पता है, तो इसलिए मैं सब कुछ ले रहा हूँ। यहाँ पे कुछ आइटम मुझे निकालना पड़ेगा गाइस। चलो तो खाना मैं खा लिया हूँ, अब इसके बाद में अपना बैग वैसे ही खाली हो गया है। अब मैं निकल जाता हूँ गाइस। एक बार ये देख लेते हैं इसमें क्या है। ये तो ऐसे कुछ बना रखा है यार, मतलब फाइट करने के लिए बनाया होगा शायद किसी बंदे ने। तो दोस्तों यार ये जो रेड हुई ना, बेस भी छोटा था और हमारे सिंपल ऑयल बॉम्ब भी कम लगे और लूट हमें काफ़ी अच्छी मिल गई। देखो स्टील का बूट मिल गया, काम की चीज़, और साथ ही साथ हमें सी फोर मिल गया, दो ऊजी मिल गई, एक फार्मस मिल गई। तो अब बस ए आर बना आना बाकी है मतलब यार, और तो सारी चीज़ हमें मिल चुकी है। ये वाला जो बेस है ये अभी दो तीन दिन पहले ही बनाया गाइस, और एक बार मैं सोच रहा हूँ कि इसके अंदर भी चल के देखना चाहिए। ये बंदा हमेशा ऑन तो बैठा रहता है, लेकिन पता नहीं अंदर ही अंदर करता क्या है। मैं इसको कभी बाहर ही नहीं देखता गाइस, बस जब ये बेस बना रहा था ना तब ज़रूर ये बाहर था। तो मैं सोच रहा हूँ कि इसको थोड़ा और इसका डोर वोर तोड़ते हैं यार गाइस, अंदर चल के देखते हैं कितना अपग्रेड किया है इसने बेस अपना। तो गाइस शॉटगन की एमओ तो ख़त्म हो गई, लेकिन मैं डोर तोड़ने में कामयाब हो गया। यहाँ पे देखो इसका बेस कुछ अलग ही टाइप का बना हुआ है। यहाँ पे आयरन का डोर आ गया। हाँ मैंने यार मतलब पहले बताया था आप सभी को कि अंदर से तो अपग्रेड है गाइस। मैं सोच रहा था कि यार ये बंदा मतलब क्या पता इसका बेस गिरने वाला हो, क्योंकि इस सर्वर में ना काफ़ी बेस ऐसे भी मिल रहे हैं जो गिरने वाले रहते हैं। तो कई बार तो मुझे लूट ऐसे भी मिली है।
चलो तो गाइस इस पे मैं रेड नहीं करूँगा क्योंकि मैंने अभी तक सिंपल ऑयल बॉम्ब बनाया है। ये देख लो बंदा ऑनलाइन है अभी भी, लेकिन ये पता नहीं अंदर ही अंदर बैठा बैठा करता क्या रहता है। चलो तो मैं तो अपनी लूट ले जाता हूँ अपने मेन बेस पे थोड़ी देर यहाँ पे टाइम पास करके। तो बस आज के लिए इतना ही। अगर आज का ये वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। इस वीडियो पे 400 लाइक का एम बोर्ड लगा रहा हूँ मैं, तो सभी भाई लोग लाइक कर दो यार दबा के, ठीक है। और साथ ही साथ जिन लोगों ने अभी तक भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से यार सब्सक्राइब कर लीजिए। हम मिलेंगे एक और न्यू गेम प्ले में, तब तक के लिए गुड बाय।